हेलो दोस्तों, की हाल चाल है? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे कोस्ट गार्ड की भर्ती के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं कि Navik DB GD and Yantrik की न्यू वैकेंसी आ चुकी है फर्स्ट 2024 वाले बैच की, और कल से दोस्तों आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यानी कि 8 सितंबर से आप Online Form फिलअप कर सकते हैं कोस्ट गार्ड के लिए, और इसका लास्ट डेट है दोस्तों 22 सितंबर। ठीक है, तो भाई फॉर्म भरने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, किन किन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ने वाली है, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखिए, इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों डॉक्यूमेंट के बारे में, चाहे आप डीबी में अप्लाई करो, GD में एंड यांत्रिक में। ये तो आप जानते हैं दोस्तों वैकेंसी की डिटेल उम्मीद करते हैं कि आपको मिल गया होगा। यदि नहीं मिला है तो चैनल पर वीडियो है दोस्तों, देख लेना, सब कुछ जानकारी हमने आपको दे दिया है। सिलेक्शन प्रोसेस और एग्जाम पैटर्न, कौन कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं। बाकी दोस्तों साढ़े तीन सौ वैकेंसी हैं, ठीक है, ऑल इंडिया ये भी भारत के किसी भी राज्य से आप आते हैं अप्लाई कर सकते हैं। आप बारहवीं पास हैं अप्लाई कर सकते हैं, टेंथ पास हैं अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा है आपके पास आप भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कुल मिलाकर सही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से लेकर बाईस साल के बीच आपका एज होना चाहिए। अब आ जाते हैं दोस्तों डॉक्यूमेंट के बारे में, कौन कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता आपको पड़ने वाली है, तो ध्यान दीजिए दोस्तों। वन सेकेंड दोस्तों, यदि आप कोस्ट गार्ड में अप्लाई करते हो तो सबसे पहले दोस्तों आपके पास अपना फ़ोटो होना चाहिए, ठीक है। और फ़ोटो कैसा होना चाहिए, तीन महीने ज़्यादा पुराना फ़ोटो नहीं होना चाहिए आपके पास। यदि नहीं है तो खिंचवा लेना। और किस प्रकार खिंचवाना है हम आपको बता दें, लाइट उसका बैकग्राउंड होना चाहिए, आपकी चेस्ट के आगे दोस्तों ब्लैक स्लेट होना चाहिए, काले कलर की तख्ती कह सकते हैं हिंदी में हम, उस पर कैपिटल लेटर में लिखा होना चाहिए आपका नाम और डेट चौक से, ठीक है, वाइट चौक से लिखा होना चाहिए। तो ये फ़ोटो चाहिए भाइयों, यदि नहीं है ये फ़ोटो तो खिंचवा लो दोस्तों, एक फ़ोटो लगने वाला है, इसका स्कैन करा लेना, ठीक है। और भाई गलती से भी कोई दूसरा फ़ोटो ना डाल देना दोस्तों, ये वाला फ़ोटो चाहिए तो चाहिए, जिन्हों के पास नहीं है भाई टाइम है, खिंचवा लीजिए ज़रूर, ठीक है। एक कलर फ़ोटो लगने वाला है आपका, अच्छी क्वालिटी में होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। आगे बात करते हैं, एक सिग्नेचर लगने वाला है आपका, ठीक है, उसका स्कैन लगेगा इमेज यानी कि, और एक आपके दोस्तों उल्टे हाथ के अंगूठे का थंब लगेगा, लेफ्ट हैंड थंब का इंप्रेशन लगेगा, आप इसका स्कैन करा लेना, ठीक है। ये अपलोड होगा आपका 50 से लेकर 100 के बी के बीच दोस्तों, सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। तो एक आपका सिग्नेचर हुआ, फ़ोटो हुआ दोस्तों, एक उल्टे हाथ के अंगूठे का थंब हुआ, और एक दोस्तों डेट ऑफ बर्थ प्रूफ यानी कि टेंथ की मार्कशीट सबमिट कर सकते हैं या बर्थ सर्टिफिकेट दोस्तों सबमिट कर सकते हैं। तो सही बात ये टेंथ की मार्कशीट सबमिट करते हैं तो एक टेंथ क्लास की मार्कशीट लगने वाली है, ठीक है। ओरिजिनल होना चाहिए दोस्तों, रियल मार्कशीट का फ़ोटो कॉपी नहीं कराना है आपको। आपको क्या करना है, स्कैन कराना। बहुत बच्चे क्या करते हैं, फ़ोटो कॉपी करा लेते हैं, उसको सबमिट करते हैं। दोस्तों आपको स्कैन कराना सभी डॉक्यूमेंट का, ये बात ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। आगे बात करते हैं, एक आइडेंटिटी कार्ड लगने वाला है।
जैसे कि आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो या वोटर आईडी कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, इनमें से एक आईडी कार्ड आपको लगाना है। तो सभी बच्चों के पास आधार कार्ड होगा, भाई आधार कार्ड आप लगा देना, ठीक है। इसका स्कैन करा लेना, आधार कार्ड की आवश्यकता आपको पड़ेगी। और अंत तक भी दोस्तों आपको एग्ज़ाम सेंटर पर जाओगे तब भी आधार कार्ड लेकर जाना होगा, ठीक है। पैन कार्ड हो तो पैन कार्ड लगा देना, ये ज़रूरी नहीं है, जो भी आईडी कार्ड आपके पास है उसको सबमिट कर देना आप। आगे बात करते हैं दोस्तों, यदि दोस्तों आप एक्स सर्विस मैन है तो उसका सर्टिफिकेट आपको लगाना होगा, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ये आपके लिए नहीं है। आगे बात करते हैं डोमिसाइल सर्टिफिकेट दोस्तों आपके पास है तो आप सबमिट कर सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है। यदि आपको हाइट में छूट चाहिए तो उन्हों के लिए दोस्तों कंपलसरी है। बाकी जब आप अपना रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर लोगे, फेज़ टू के लिए जाओगे दोस्तों, अपना फिजिकल दोगे, जब डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी, डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि मूल निवास पत्र आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो फॉर्म भरते समय इतना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ये दोनों बात आप क्लियर समझ रहे हो जो हम आपको बताना चाह रहे हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों, ये कैटेगरी सर्टिफिकेट, भाई ध्यान दीजिए, इसकी आवश्यकता आपको पड़ेगी पड़ेगी। बिना इसके कैटेगरी सर्टिफिकेट यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट के आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे। हमने आपसे बार बार कहा था दोस्तों, जिन्हों के पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है बनवा लीजिए। दोस्तों आप S C S T E W S या ओ बी सी से आते हैं, भाई कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, और वो भी आईसीजी की फॉर्मेट वाला, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस फॉर्मेट में दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट वाला, स्टेट वाला नहीं दोस्तों, ऑल इंडिया वाला कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तभी आप coast guard Navik DB GD and Yantrik का फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। जिन्हों के पास नहीं है तो जल्द से जल्द दोस्तों अपना कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, तभी आप कोस्ट गार्ड का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। नीचे कमेंट करके बताइए कि आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट है या नहीं, ठीक है। जिन्हों के पास है तो बहुत बढ़िया बात है दोस्तों, आप इसका स्कैन करा लेना, ठीक है, कॉपी नहीं कराना, स्कैन कराना दोस्तों। कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, कमेंट जरूर करना। आईसीजी की फॉर्मेट वाला दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। यदि आप दोस्तों डीबी में अप्लाई करते हो डोमेस्टिक ब्रांच में, तो दसवीं की मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। दसवीं की मार्कशीट अपलोड होगा, टेंथ क्लास का दोस्तों सर्टिफिकेट अपलोड होने वाला है, ठीक है, मार्कशीट का। तो दो ये आप मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, बारहवीं की मार्कशीट आपके पास होना चाहिए ओरिजिनल। ऐसा नहीं है दोस्तों आप फोटो कॉपी डाल रहे हो, जिन्होंने कंप्लीट कर लिया आपके पास अपना मार्कशीट होना चाहिए, जब भी आप अपना Navik DB GD and Yantrik का फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं दोस्तों, आपको बता दें, हम आप क्लियर समझा देते हैं। यदि आप नेविक GD में अप्लाई करते हो तो बारहवीं क्लास की मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये मार्कशीट अपलोड होने वाली है। और ट्वेल्थ क्लास का सर्टिफिकेट दोस्तों आपको मिला होगा और वो आपके पास होना चाहिए, ठीक है। कंपलसरी बेसिक डॉक्यूमेंट है, ये आपके पास होना चाहिए, तभी आप दोस्तों Navik DB and GD के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो भाई जिन्हों के पास कास्ट सर्टिफिकेट है बहुत बढ़िया बात है, नहीं है तो ज़रूर बनवा लीजिए दोस्तों यदि आप Coast Guard में अप्लाई करना चाहते हैं। एंड यदि आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो बहुत बढ़िया बात है दोस्तों, आप इसको सबमिट कर सकते हैं। स्पोर्ट कोटा का सर्टिफिकेट है, आप इसको सबमिट कर देना, आपको इसका आरक्षण मिलेगा, फ़ायदा मिलने वाला, ठीक है दोस्तों। तो जिन्हों के पास है वो अप्लाई कर देना, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ज़रूरी नहीं है दोस्तों, ये हम आपको बता रहे हैं बैकअप के लिए, ठीक है। इसका आपको फ़ायदा मिलेगा, बेनिफिट आपको मिलेगा जिन्हों के पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है। और डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए दोस्तों, उसका सर्टिफिकेट लगने वाला यदि आप यांत्रिक के लिए अप्लाई करोगे, ठीक है। टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और दोस्तों डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए, तभी योग्य हो आप Coast Guard में अप्लाई करने के लिए। Indian Coast Guard में दोस्तों फर्स्ट 2024 वाले बैच में अप्लाई कर सकते हैं। तो भाई ये बेसिक डॉक्यूमेंट है, आपके पास होना चाहिए। कमेंट करके बताइए इनमें से कौन सा डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, ठीक। तो उम्मीद करते हैं कि सभी डॉक्यूमेंट हमने अच्छी तरह से बता दिए हैं आपके और समझ में आपको आ गया होगा। आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है नीचे कमेंट जरूर कर देना। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आए तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और कमेंट करके बताओ कि आप Coast Guard में अप्लाई करने वाले हो या नहीं, ये कमेंट करते जाना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।